Hello students, how are you? Now time for maths work. तो बच्चे हम आज करेंगे एक्सरसाइज 8.3, 8.2 तक हम कर चुके हैं। तो यहाँ मल्टीप्लाई फैक्ट है और डिवीज़न फैक्ट है, जो एक सम मैं आपके लिए यहाँ कर रही हूँ, तो नेक्स्ट आपने खुद सॉल्व करने हैं। तो दैट इज़ मल्टीप्लिकेशन फैक्ट। तो आपको पता है टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो देन ट्वेल्व, और सिक्स को टू से करेंगे तब भी ट्वेल्व आएगा। तो इसी तरह ये डिवीज़न फैक्ट है। ट्वेल्व को हमने सिक्स से अगर मल्टीप्लाई किया देन क्या आ गया टू। अगर ट्वेल्व को हम टू से डिवीज़न करेंगे देन सिक्स। तो सेम ऐसे ही आपने सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर यहाँ राइट करेंगे और यहाँ भी ट्वेंटी फोर राइट करेंगे। ट्वेंटी फोर को अगर फोर से डिवाइड करते हैं तो यहाँ क्या आ जाएगा सिक्स, और यहाँ क्या आ जाएगा फोर। तो ये आपको दोनों सम करने हैं, multiplication and division fact. Next है हमारा, ये देखिए फाइव को सिक्स से, फाइव को अगर हम सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं देन आंसर इज़ थर्टी। तो यहाँ क्या है, थर्टी को हमने सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो फाइव, और थर्टी को फाइव से डिवीज़न किया देन सिक्स। तो इसी तरह से ये बेटा आपकी एक्सरसाइज है 8.3 जो आपने राइट डाउन करना है। उसके बाद कुछ ही नंबर्स हैं, ये देखिए जैसे ट्वेल्व को हमने वन से किया तो ट्वेल्व, सिक्सटीन को वन से किया तो सिक्सटीन, ट्वेंटी को वन से किया ट्वेंटी, टेन को वन से किया टेन। तो ये आपने खुद करने हैं। और नेक्स्ट है तो ये वाला पोर्शन बेटा जो हमारा सम है, आपने ये अपनी नोटबुक में भी राइट करना है। इसमें मैथ्स की नोट बुक में, ठीक है, ये वाला सम और प्लस ये वाला सम। पहले बेटा आप खुद ट्राई करने की कोशिश करो, एक एक सम आपके लिए कर दिया गया है ऑलरेडी। तो आपने ये अपनी मैथ्स की बुक में भी राइट डाउन करना है और मैथ की नोटबुक में भी। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। जो हमारा नेक्स्ट 8.4 बेटा वो हम कल डिस्कस करेंगे। So be ready for your work. Thank you, have a nice day.